दो भाईयों के जगड़े में एक भाई जो है इस दुनिया से चला जाता है जिसमें दो भाई जो है नशे के आदी थे और जो है एक भाई दूसरे भाई पर लाटी डंडो से वार करता है और सिर पे चोट आती है और जो अब इस दुनिया में नहीं रहा उसका नाम अश्वनी परिवारजन यहां पर मौझूद है उनसे बातचीत करते हैं तब तक के लिए वीडियो को शेर जरूर कीजिए जी क्या हुआ था क्या कुछ हुआ था कि तो क्या कुछ हुआ था कि समय का यह मामला सामने आया निकल कर मतलब कल साम की बात है तो कि साम करते हैं तो किस तरह से जगड़ा हुआ था किस समय हुआ था तो आपकर से तू तू महम होगी बस एक दूसरे को बाद के ती लगए तो कि अश्वान है उसके जादा चोटा आए तो होस्पिटल नहीं लाए गया है क्या नाम था? क्या नाम था? वह जो पागाल है उसके तम क्या नहीं कि तिरी से बत्री साल की मुरों कि इसकी बड़े वाले कि कल साथ वजे के करीम सूचना प्राफ्त हुई थी कि रामनगर में पाणी की टंकी के पास दो बाहियों का अपस में जगड़ा हुआ है जी सूचना पर हमें पता चला था कि एक पाइगो इलाज के लिए यहां सरकारी उस्पिकल में लिए हैं जिसकी यहां पर मोत होगी तो मुक्त पर दर्ज करते के पूस्मार्टम की कारवाई अमल में लाई जाए जाए क्या नाम था सरुम का जिनकी डाती है अस्वनी सनो प्रेम चंद वसी प्रेम नगर करीव अठा किस तरह से परिवारजन यहां पर मुझूद था उनसे हमने बातचीत कि उन्होंने बताया कि किस तरह से दो भाईयों के बीच में आपस में जड़प हो जाती है लड़ाई जगड़ा हो जाता है कि लाठी डंडे तक चल जाते है और उसके बाद होता क्या है कि एक भाईये जिसका नाम अश्वनी है वो भी दुनिया में नहीं रहता है क्योंकि उसके सर पे जादा गहरी चोट उमर है 28 वर्ट शच्वनी की उमर बताई जा रही है और किस तरह से जो है दो भाईयों के बीच में लड़ाई होती हो राम नकर का ये मामला है पानी की टंगी के पास जगड़ा होता है कल शाम के तीन से चार बजे के बीच जगड़ा होता है फिर हस्पताल लाया जाता है औ दोक्टर जो है म्रत गोशित कर देते हैं तो देख सकते हैं परिवारजनी आपर मोजूद था उनसे हमने बातचीत भी की है तो ऐसी तमान ख़बरों के लिए मारे चैनल से बने रहे इसी के साथ जय हिंग जय भर